नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आपका स्वागत है grand league guru पे। दोस्तों ये वीडियो बनाने जा रहे हैं जो कि मेलबोर्न एंड पर्थ के बीच में मैच होने वाला है, उसके ऊपर ये वीडियो बनाने जा रहे हैं। तो अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लो। Telegram चैनल के साथ अगर जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन सेक्शन या तो कमेंट सेक्शन से आपको वो मिल जाएगा। पहले थोड़ा सा स्टैट दिखाते हैं, उसके बाद डिस्कस कर लेते हैं। देखिए जो कॉम्बिनेशन दिखाने जा रहे हैं उससे जो थ्री फोर मेंबर मत खेलिएगा, वही बेटर है। पच्चीस मेंबर पचास मेंबर से शुरू कीजिएगा और मिनी जीएल जो भी दस हज़ार मेंबर से नीचे तक है आ, वो वाले ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये थोड़ा सा रिस्की कॉम्बिनेशन है। Then चलो थोड़ा सा स्टैट पहले दिखा देते हैं, उसके बाद शुरू करते हैं। तो ये यहाँ पे जो है मीडियम स्कोरिंग गेम जो है एक्सपेक्ट कर सकते हो। बैटिंग फर्स्ट का जो है यहाँ पे है 160 के आसपास, बैटिंग फर्स्ट के यहाँ 160 के आसपास है। एंड स्कोरिंग पैटर्न जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, एक सौ पचास के नीचे 28 बार एंड उसके बाद वन सिक्स अंडर वन सेवेंटी चौदह बार एंड बाकी देख सकते हो यहाँ पे 190 के ऊपर सिर्फ पाँच बार बना है। और यहाँ पे जो है दोनों में से जो है पर्थ का जो है पल्ला थोड़ा सा भारी है, तेरह बार जीती हुई है एंड मेलबोर्न का जो है सिर्फ आठ बार जीती हुई है। अब जाके head to head numbers and venue numbers देख लेते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे हेड टू हेड नंबर्स अगर वेन्यू नंबर्स पे अगर देखेंगे, यहाँ पे एस्टन टर्नर का काफ़ी ठीक ठाक है दोनों जगह पे एंड बॉलिंग करने का थोड़ा सा चांस है, तो आप चाहो तो इनको ले सकते हो। Then बेरेनड्रॉफ, यहाँ पे इनके ऊपर जो है grand league में रिस्क लिया जा सकता है या मिनी grand league में। रीज़न यही है, अभी तक जब भी इन्होंने खेला है एक या दो विकेट मिला है तो उतना रिस्क ले ही सकते हैं। यहाँ पे बॉलिंग सेकंड करते हुए एक बार तीन विकेट मिला है और टोटल सात विकेट, मतलब बाकी सात इनिंग में इनको सिर्फ और सिर्फ चार विकेट मिला है, तो समझ ही सकते हो कहना क्या चाहते हैं। Then आपके पास है स्टीफन स्किनियाजी, अभी तक खेले नहीं है। इवांस जो है मुझे खास पसंद है, इन दोनों में से एटलीस्ट एक मेरे कॉम्बिनेशन में आपको हंड्रेड परसेंट दिखेंगे। Then आपके पास है एरन हार्डी, इनका जो है ऑलराउंडर वैल्यू थोड़ा सा ज़्यादा है और यहाँ पे जितने प्लेयर का दिखा रहे हैं यही आपका अभी तक का जो है जो स्क्वाड रिलीज़ किया गया है उसमें यही प्लेयर्स है, बाकी और भी और कोई प्लेयर नहीं है। अगर कोई लास्ट मोमेंट पे ऐड हो जाता है वो मैं आप लोगों को बाद में बता दूंगा। तो यहाँ पे Inglis then Inglis and Hobson का देख लो, बैटिंग फर्स्ट करते हुए दोनों बार 46 46 की पारी खेली हुई है। एंड then George Inglis का जो है बैटिंग फर्स्ट करते हुए एवरेज है 34, बैटिंग सेकंड अभी तक रन नहीं बने इस ग्राउंड पे, ज़्यादा खेले नहीं। मैट केली अगर खेलते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो इस वेन्यू पे इनका काफ़ी बढ़िया नंबर्स है और I mean head to head में भी, मतलब वही मैं उसी मैच में इन्होंने तीन विकेट निकाले हैं। जाय रिचर्डसन जो है चार मैच में छः विकेट है, यहाँ पे सेकेंड इनिंग में छः इनिंग में छः विकेट है और वेन्यू नंबर्स एक एक है। तो grand league में जो हम लोग कर सकते हैं वो इन बेहरेनडॉर्फ एंड रिचर्डसन में से किसी एक को लेके चल सकते हैं, ज़्यादातर लोग दोनों के लेके चलेंगे। एंड्रयू टाई मेरे कॉम्बिनेशन में होंगे, ये एक्चुअली इस टीम के अगेंस्ट थोड़ा सा रन भी बनाए हुए हैं और मेरे कॉम्बिनेशन में आपको दिखेंगे, specially bowling first bowling second दोनों कंडीशन में दिखेंगे, इवन सीपीवी से दिखेंगे। सैम वाइटमैन अगर खेलेंगे तो आप, अगर आपका इंस्टिंक्ट बोल रहा है तो ले लीजिएगा, नहीं तो मैं नहीं लूँगा। मार्कस स्टोइनिस, इनका ओवरऑल नंबर्स ठीक ठाक है, ठीक ठाक इसलिए है क्योंकि यहाँ पे थर्टी फोर का एवरेज है एंड यहाँ पे एक विकेट, मतलब आप वीसी डिफ़ॉल्ट वीसी बना के सीपी रोटेट कर सकते हो इस मैच में। Then but इनका जो है बॉलिंग बैटिंग फर्स्ट में इनसे रन नहीं बने हैं अगेंस्ट पर्थ, ठीक है, बट बैटिंग सेकंड में इन्होंने रन बनाए हैं एंड मैक्सी नहीं खेलेंगे तो पूछना मत कि कहाँ गए। <laughs> देन वेन्यू नंबर्स पे अगर गौर किया जाए, वेन्यू नंबर्स ठीक ठाक है, अगेन ठीक ठाक ही है क्योंकि इनको थर्टी फाइव का एवरेज है, काफ़ी बढ़िया है, थर्टी एट का एवरेज है वो भी बढ़िया है, तो ठीक ठाक भी नहीं कह सकते, अच्छा ही कहना पड़ेगा अब। देन हिल्टन कर्टराइट जो है, इनका जो है इस ग्राउंड पे वेन्यू पे नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं, फोर्टी एट का एवरेज है, यहाँ पे थर्टी फोर का एवरेज है, बट यहाँ पे हाईएस्ट है ट्वेंटी थ्री, मतलब चेजिंग टाइम पे बैटिंग तो मिली है, वहाँ पे थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट भी किया है, आउट नहीं हुए हैं, इसीलिए एवरेज इतना ज़्यादा है। तो बैटिंग सेकेंड ड्रॉप कर सकते हैं, बैटिंग फर्स्ट लेके ही चलना बेटर है। देन यहाँ पे ब्रॉडी काउच का बहुत खास नंबर्स नहीं है, लियम अभी खेलेंगे, ऑलराउंडर वैल्यू है उस हिसाब से ले सकते हो। सैम हार्पर इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग सा केस है, बैटिंग फर्स्ट इस टीम के अगेंस्ट इन्होंने रन्स मारे हैं, सेवेंटी थ्री रन की पारी है। वही बैटिंग सेकंड बहुत ही ज़्यादा ख़राब नंबर्स है, इस छत्तीस को हटा दिया जाए तो समझ ही सकते हो कितना और बचेगा, ठीक है, मतलब ट्वेंटी सेवन रन बाकी पांच पारियों में इन्होंने किया है। इस ग्राउंड पे भी इनका नंबर्स बहुत ज़्यादा खास नहीं है, तो यह है। केलावे अगेन बहुत खास नंबर्स तो नहीं है। लार्किन अगेन बैटिंग सेकेंड इन्होंने एक सेवेंटी रन की पारी खेली है। इस ग्राउंड पे इनका बहुत बढ़िया रिकॉर्ड है, स्पेशली बैटिंग फर्स्ट फोर्टी फाइव का एवरेज है, तीन हाफ सेंचुरीज है, वो भी ग्यारह इनिंग में। तो इस ग्राउंड पे आप इनको बैक कर सकते हो, स्पेशली बैटिंग फर्स्ट, और जब तक मैक्सी नहीं आएगा तब तक तो करना ही चाहिए। देन आपके पास पारिस का जो रिकॉर्ड है काफ़ी खास नंबर्स नहीं है। हाँ, यहाँ पे जो है हारिस रॉफ का खेलने के चांसेस है। हारिस रॉफ का अगर देख लिया जाए तो वो भी थोड़ा सा देख लो आप, तीन मैच पाँच विकेट एंड यहाँ पे <coughs> तीन इनिंग में छः विकेट और इस ग्राउंड पे चार इनिंग में छः पाँच विकेट। जोएल पारिस का जो है बहुत ज़्यादा खास नंबर्स नहीं है। एंड देन यहाँ पे टॉम रॉजर्स, ये अलग सा टॉम रॉजर्स है, इस वेन्यू पे जो है इनका फोर्टी एट हाई स्कोर है, थर्टी टू का एवरेज है एंड सेकेंड इनिंग में भी इन्होंने एक पचास किया है।
First batting first 32 and batting second जो है एक 51 की पारी है। स्टेकिटी इस ग्राउंड पे भी बहुत खास नंबर्स नहीं है, बॉलिंग फर्स्ट दो विकेट निकाले हैं और इस टीम के अगेंस्ट भी बहुत ज़्यादा खास नंबर्स नहीं है, बट ये प्लेयर आपको इसी टूर्नामेंट में मिनी जीएल जितवाने वाला है। बीओ वेबस्टार अगर इस मैच में इनको विकेट नहीं मिला तो खेलने के चांसेस है। वेबस्टार बॉलिंग करने के चांसेस है, रीज़न मैक्सी नहीं है, तो इस भाई साहब का जो है बहुत खास नंबर्स तो नहीं है, बट हाँ इस ग्राउंड पे एक 59 का स्कोर है। वही सेकंड बैटिंग सेकंड करते हुए 58 का एवरेज है इस टीम के अगेंस्ट। इस ग्राउंड पे 27 का एवरेज है। बॉलिंग बहुत ज़्यादा अभी तक नहीं मिला आ, क्योंकि मैक्सी होता है इनका, इनके पास बॉलिंग ऑप्शन बहुत ज़्यादा होता है, बट जब तक मैक्सी नहीं खेलेंगे तब तक इनका जो है बॉलिंग करने के चांसेस है। एक विकेट बीस रन सीधा ड्रीम टीम। अब जाके कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी वो बात, हाँ थोड़ा सा ये वाला भी देख लो। यहाँ पे स्टोइनिस मतलब स्टोइनिस बॉलर स्टोइनिस का बहुत बढ़िया रिकॉर्ड नहीं है, स्टेकिटी खास नहीं है, रॉफ खास नहीं है, लॉरी इवांस को दो बार आउट किया है, तो यहाँ पे बहुत खास कुछ आपको पता नहीं चलेगा। ब्रॉडी काउच ने लॉरी इवांस को एक बार आउट किया है, ठीक है, और ब्रॉडी का खेलने के चांसेस है, ये इन दोनों प्लेयर के वजह से ब्रॉडी के खेलने के चांसेस है, ठीक है, या तो लियम भी। देन आपके पास जो है और एक टीम का जो मैचअप है वो भी हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। रिचर्डसन सबको ऑलमोस्ट आउट कर चुके हैं, एक बार सही ऑलमोस्ट सबको आउट कर चुके हैं, केलावे को छोड़ के, अगर खेलेंगे तब केलावे को भी लेके जाएंगे। बेरेनड्रॉफ बहुत खास नंबर्स नहीं है, एक एक बार करके आउट किए हैं। मैट केली अगर खेलेंगे तो इनको grand league में ज़रूर लीजिएगा। एंड्रयू टाई चार बार स्टोइनिस को आउट किए हैं, बट रन्स भी बने हैं। बाकी दो बार केलावे, एक बार ब्यूस्टर, एक बार लार्किन। एंड एस्टन टर्नर का जो है सैम हार्पर को इन्होंने दो बॉल में एक बार आउट कर चुके हैं एंड यहाँ पे मार्कस को पांच बॉल में एक बार आउट कर चुके हैं। अब जाके चलते हैं कॉम्बिनेशन की तरफ। फिलहाल ये बेस्ट कॉम्बिनेशन है। इंग्लिश रखना चाहूँगा, टर्नर रखना चाहूँगा, लॉरी इवांस मैं लिख के ही चलूँगा। लॉरी के जगह पे इसके नियाजी को जो भी इसके नियाजी को जो भी लेना चाहते हो ले सकते हो, अब मैं भी शायद ट्राई करने वाला हूँ। देन आपके पास है मार्कस स्टोइनिस, हार्डी, वेबस्टर अगर खेलेंगे पक्का मेरे कॉम्बिनेशन में होंगे, रिचर्डसन, रॉफ, टाई ये तो होंगे। अब जाके बाकी जो प्लेयर्स है जैसे हार्पर, कार्टराइट, दोनों में से एटलीस्ट एक को बैटिंग फर्स्ट में रखना ही चाहिए, ठीक है। बैटिंग सेकंड में किसको रखोगे कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है। एंड uh, यहाँ पे डॉसन मोस्ट प्रोबेबली मैं लेके ही चलूँगा, ऑलराउंडर वैल्यू है इसीलिए, और कुछ नहीं। स्टेकिटी इस मैच में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ, बट हाँ अगर खेलेंगे एंड अगर खेलेंगे तो बॉलिंग फर्स्ट ले सकता हूँ, bowling second most probably drop कर दूँ। केली अगर खेलेंगे मेरे कॉम्बिनेशन में आपको दिखेंगे, कोई छूट तो नहीं गया, एक बार देख लेते हैं।
देन बाकी वही जो भी आपको पसंद है, ये आपके पास ऑलमोस्ट ये है उसामा मीर, हाँ उसामा मीर अगर खेलेंगे मोस्ट प्रोबेबली लूँगा। तो ये हो गए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। बाकी दो player most probably Sam Harper batting first या कार्टराइट, दोनों में से एक batting first. Dawson most probably रहेगा, दोनों कंडीशन में रहेगा। एंड बॉलिंग फर्स्ट उस कंडीशन में डॉसन एंड स्टेकेटी ये हो सकते हैं, या केली एंड डॉसन हो सकते हैं, तो वो ग्यारह हो गया, या उसामा मीर, ठीक है। इन इन ये जो तीन देख रहे हो like Kelly and Usama Mir and Dawson, इन तीनों में से मोस्ट प्रोबेबली दो, या इसके साथ ऐड कर सकते हो इन दोनों में से कोई एक, तो ये होगा, ठीक है। बट बेस कॉम्बिनेशन यही है। अब जगह कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देखो, स्टोइनिस एक अच्छा खासा कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शन है, एंड्रयू टाई दोनों कंडीशन में बहुत बढ़िया captaincy option vice captaincy option है। रॉफ अगेन बॉलिंग फर्स्ट करते हुए बहुत बढ़िया ऑप्शन है। आपके पास हार्डी एक थोड़ा सा अलग टाइप का कैप्टनसी ऑप्शन है, बहुत ज़्यादा लोग शायद ट्राई नहीं करेंगे, बट आप लोग चाहो तो कर सकते हो। मुझे ऐसा लगता है कि इनको बॉलिंग करने का बहुत ज़्यादा मौका मिलेगा, तो उस कंडीशन में आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। देन यहाँ पे जो है आ, बाकी यही है, यही टॉप फोर जो कैप्टनसी ऑप्शन है यही है। एंड बाकी मैं कोशिश करूँगा अगर कुछ अपडेट देना होगा Telegram पे दे देंगे, बट यही बेस कॉम्बिनेशन है। और बाकी ये जो प्लेयर्स है टॉस के ऊपर डिपेंड करके मैं लूँगा। जैसे अच्छा रॉफ तो यहाँ पे है, मतलब यहाँ पे एक और प्लेयर यहाँ पे नहीं होगा, तो बाकी दो प्लेयर मान लो कि मेलबॉर्न पहले बैटिंग कर रही है, तो उस कंडीशन में हार्पर या कार्टराइट में से एक लेंगे। हार्पर को रोटेट कर सकते हो, कार्टराइट को ज़्यादातर कॉम्बिनेशन में ले सकते हो, ठीक है। एंड बाकी अगर मीर खेलते हैं तो मीर तो डायरेक्टली आ जाएंगे, और अगर मीर नहीं खेलेंगे तो मतलब रॉफ और मीर में से जो भी खेलेंगे उनको हम लेंगे, एंड केली अगर खेलेंगे तो केली को लेंगे। तो ये हो गया आपका दो प्लेयर। तो यही है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी। अगेन कहना चाहूँगा वही top choices Stoinis, Hardie, Tye, Roff. Stoinis Tye combination भी ठीक है, हार्डी स्टोइनिस कॉम्बिनेशन भी ठीक है। बाकी जो भी आपको पसंद है आप उस हिसाब से अपने हिसाब से जो है चेंजेस कर सकते हो। आई गेस कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो, अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दो, कमेंट कर दो एंड अपने दोस्तों को चैनल के साथ जोड़ता रहो। तो thank you, keep supporting, keep searching, love you all.